नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आपने बिल्कुल सही पढ़ा है, चीन की मदद कर रहा है रशिया। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये खुद चीनी मीडिया ने स्वीकारी है, इसको लेकर आर्टिकल भी छापे हैं, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा अभी। लेकिन जो मदद ये रशिया कर रहा है चाइना की, ये बहुत ही ज्यादा क्रूशल है, क्योंकि जो चीनी सेना है इस मामले में बेहद ही ज्यादा कमजोर मानी जाती है। वहीं हम रूसी सेना की बात करें तो वो इस मामले में बेहद ही ज्यादा एक्सपीरियंस है और बहुत ही लंबे समय तक इन हालातों का उन्होंने सामना किया है। तो उन्हें पता है कि ऐसे हालात में क्या करना चाहिए जिससे चाइना को बेहद ही ज्यादा मदद मिलेगी। तो चलिए बिना समय का जान लेते हैं कि क्या मदद कर रहा है रशिया चाइना की और इससे भारत पर क्या फर्क पड़ने वाला है। लेकिन उससे पहले हमारे उन वीर जवानों को शत शत नमन करिए जिन्होंने आज हमारे लिए अपने प्राणों की आहुति दी है, और प्रार्थना करिए कि उनके परिवार इस दुख को सहने के लिए उनको हिम्मत मिले। साथ ही हम प्रार्थना करें मिलकर सब कि जो हमारे शहीद हुए जवानों की संख्या है ये 22 पर ही रहे या आगे ना बढ़े, क्योंकि अभी तक 30 से ज़्यादा जवान घायल भी हैं जिनमें कुछ की हालत क्रिटिकल बताई जा रही है। तो चलिए अब अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, चीन के साथ हुए घटनाक्रम में जो पिछले साल हुआ, इसमें एक बात चीन को समझ में आ गई थी कि हथियार होना बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक है, टेक्नोलॉजी भी होना अच्छी बात है, इसके अलावा आपके पास बढ़िया बढ़िया लड़ाकू विमान हो वो भी अच्छी बात है, लेकिन जब तक आपके पास ऐसे जवान नहीं होंगे जो चैलेंजिंग सिचुएशन में और साथ ही बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन में खड़े होकर दुश्मन का सामना नहीं कर सकते, तो फिर ना तो इन हथियारों का कोई मतलब है, ना ही इस टेक्नोलॉजी का कोई मतलब है, क्योंकि अंत में उस टेक्नोलॉजी को, उस हथियार को चलाएगा तो आपका जवान ही। और अंत में यही उसकी सबसे बड़ी कमजोरी बना और इसने ही चीन को बातचीत की टेबल पर वापस लाकर पटक दिया। लेकिन चीन इस बार इतना ज़्यादा कमजोर होकर नहीं आएगा, क्योंकि उसकी मदद कर रहा है रशिया। स्क्रीन पर आप देखिए, साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने एक खबर छापी है जिसमें बताया है कि China send soldier to Russia for snowing mountain challenge, यानी कि चीन ने रूस भेजे हैं अपने जवान ट्रेनिंग के लिए। कैसी ट्रेनिंग? बर्फीली पहाड़ों की ट्रेनिंग। अब आप मुझे बताइए कि चीन की जो सरहद है किस देश के साथ मिलती है जहां पर आपको बहुत सारे बर्फीले पहाड़ मिलेंगे? आपको खुद जवाब मिल जाएगा। जी हाँ, भारत ही है। और इतना ही नहीं, इस न्यूज़पेपर ने यह भी बताया है कि कितने जवान गए हैं और साथ ही वो किस आर्मी की यूनिट से हैं। फिलहाल भेजे गए हैं करीबन 11 जवान और ये हैं हार्बिन बेस के 78 ग्रुप आर्मी यूनिट के, जो आती है नॉर्दर्न थिएटर कमांड के अंदर। तो क्या ये सिचुएशन भारत के अलार्मिंग है? क्या भारत को नुकसान देगी? तो जी हाँ, नुकसान तो बिल्कुल देगी। पहला कारण तो ये है कि रशिया को जो बर्फीली चोटियों पर मतलब कि ऑपरेट करने का बहुत ही अच्छा अनुभव है, तो इससे चीन को मदद तो मिलेगी। हालांकि आप कहेंगे अभी तो 11 ही जवान भेजे हैं, तो देखिए 11 वो सीख कर आएंगे, फिर वो 11 बाकी की अपनी जो यूनिट है उन्हें सिखाएंगे। ऐसे ही होता है जब ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है। और हम सभी लोग जानते हैं कि चाइना दोबारा वापस आएगा, चाहे वो 2 साल बाद 3 साल बाद आए, लेकिन वापस जरूर आएगा। लेकिन इस बार मजबूत होकर आएगा, क्योंकि रशिया उसकी काफ़ी मदद कर रहा है। तो इस पर आपका क्या व्यू पॉइंट है? इस बार मैं व्यू पॉइंट नहीं दे रहा हूं, आप कमेंट करके बताइए क्या रशिया ने सही किया या गलत किया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching video.